Sant Kabir Nagar के एक गांव में साल 2007 से ही bakrid के पर्व पर जानवरों की कुर्बानी पर रोक लगी है। इसके पीछे का कारण किसी तरह का दबाव या विवाद नहीं है, बल्कि धार्मिक समझौता है। इस गांव में bakrid पर कोई भी बकरे नहीं काटता और यह त्यौहार हंसी खुशी के साथ बीतता है। इस गांव की एक और अनोखी बात है, यहाँ holi पर हिंदू समुदाय के लोग holika dahan भी नहीं करते। दरअसल 2007 में कब्रिस्तान के पास holika dahan करने से दो समुदायों में झड़प हो गई थी, जिसके बाद प्रशासन ने दोनों के बीच सुलह कराई, जिसमें दोनों गुटों के बीच समझौता हुआ कि मुस्लिम जानवरों को नहीं काटेंगे और हिंदू holi पर holika dahan नहीं करेंगे, जिसके बाद से दोनों समुदाय गांव में शांति का माहौल बनाए रखने के लिए अपनी मर्जी से bakrid में कुर्बानी नहीं देते। वहीं इसका वायरल वीडियो जारी हुआ है, जिसमें जबरन पुलिस वाले बकरों को ले जा रहे हैं और औरतें रो रही हैं। इस वायरल वीडियो से इस तरह की अफवाहें फैल रही हैं कि bakrid में कुर्बानी देने से रोकने के लिए पुलिस जबरन बकरों को अपने कब्जे में ले रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। पुलिस लोगों की रजामंदी से बकरों को ले जाती है और तीन दिन बाद वापस दे देती है। वीडियो में रो रही औरतें बकरों से लगाव की वजह से रो रही हैं, न ही किसी दबाव या जबरदस्ती की वजह से। Bureau report, UttarPradesh dot O R G.